आप सभी का स्वागत है हमारे कार्यक्रम परीक्षा के ढंग शालू के संग। देश के कोने-कोने से बच्चों ने, जो बच्चे परीक्षा में सम्मिलित होने जा रहे हैं, उन्होंने शालू से कुछ प्रश्न पूछे हैं और उन्होंने ये आग्रह किया है कि ये प्रश्न शालू से पूछे जाएं और शालू के विचारों को वो जानना चाहते हैं। तो आइए हम बात करते हैं शालू जी। शालू जी, जैसा कि आपको मैंने बताया था कि हमारे बहुत सारे बच्चों ने आपसे कुछ प्रश्न पूछना चाहा है, जो बच्चे बोर्ड के exam में अपीयर होने जा रहे हैं, तो क्या आप उनके प्रश्नों का उत्तर देने के लिए आप तैयार हैं?
जी बिल्कुल।
ओके शालू जी, तो मैं शुरू करता हूं और मेरा पहला प्रश्न है शालू जी, कानपुर से मास्टर पीयूष जी पूछते हैं कि उनके माता-पिता उन्हें ये कहते हैं कि पढ़ाई को सीरियसली करो, तो वो जानना चाहते हैं कि क्या पढ़ाई को सीरियसली करना जरूरी है?
जी नहीं, मेरे अनुसार छात्रों को पढ़ाई सीरियसली नहीं बल्कि सिंसियरली करनी चाहिए।
दैट्स करेक्ट. बिल्कुल बच्चों, पढ़ाई को आप सिंसियरली करिए और जब आप सिंसियरली पढ़ाई करते हैं तो आपका सफलता के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। बिल्कुल। तो शालू जी, हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और ये प्रश्न है सोनीपत से सुनैना जी पूछती हैं कि शालू जी, परीक्षा की तैयारी के लिए हमें कितने घंटे पढ़ाई करने की आवश्यकता है?
ज्ञान अर्जन तो निरंतर सतत प्रयास है, जिसे समय में बांधना ठीक नहीं। पढ़ाई तो जब तक ईमानदारी से मन लगे बस तब तक ही करनी चाहिए और फिर पसंदीदा कार्य करके पुनः खुद को पढ़ाई के लिए प्रेरित करें।
बिल्कुल बच्चों, बिल्कुल मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हो रहा हूं कि आपका जब तक मन करे, जब तक आपकी इच्छा हो, आपको समझ में आए, तब तक आप पढ़ाई करिए। उसके बाद पढ़ाई को बंद कर दीजिए, अपने पसंदीदा कार्य को करिए। आपको खेलना है खेलना है खेलिए, वीडियो देखना है वीडियो देखिए, जैसे भी आपको लगता है आप इंजॉय कर सकते हैं करिए। अपने मन को फ्रेश करने के बाद अपने आप को वापस डाइवर्ट करिए, मोटिवेट करिए कि आप पढ़ाई स्टार्ट कर सकें, ताकि आप फिर से मन लगा के पढ़ सकें। तो बिल्कुल आप इसको समय में मत बांटिए, समय में मत बांधिए कि हमको आठ घंटे पढ़ना है या दस घंटे पढ़ने हैं, ऐसी कोई जरूरत नहीं है, जैसा शालू जी ने आपको बताया। बिल्कुल। तो शालू जी, मेरा खुद का एक प्रश्न है कि कई लोग ऐसा मानते हैं कि परीक्षा में जो बच्चे ज्यादा अंक प्राप्त करते हैं वही बच्चे अपने जीवन में सफल होते हैं, तो ये कहां तक सत्य है?
जी नहीं, ये एक बिल्कुल ही गलत धारणा है। संख्यात्मक मूल्यांकन तो सिर्फ उस कार्य में किए गए प्रयास का परावर्तन मात्र है। सफलता तो निरंतरता व लगन से किए गए निष्ठावान प्रयास से ही मिलती है।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं सहमत हूँ शालू जी आपसे। ठीक है, तो हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। रुहेलखंड से ग्यारहवीं कक्षा के छात्र मास्टर स्वयं बताते हैं कि उनके पिता उन्हें पढ़ाई के अलावा कोई भी पाठ्यक्रम सहगामी गतिविधियों में हिस्सा लेने से मना करते हैं और कहते हैं कि ये सब गतिविधियां विद्यार्थियों को लक्ष्य से भटकाती हैं। तो वो जानना चाहते हैं कि शालू जी ये कहां तक सही होगा?
ये भी सोच गलत है। पाठ्यक्रम सहगामी गतिविधियां अर्थात को-करिकुलर एक्टिविटीज विद्यार्थियों को शारीरिक व मानसिक रूप से रिचार्ज करने के साथ साथ उनमें सामाजिकता, एकता, भाईचारे और सहकार्य की भावना उत्पन्न करती है, जो जीवन में बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल शालू जी, ये बिल्कुल आ, सही है कि बच्चों आप लोग इसका ध्यान रखा करिए कि इसको हम लोग को करिकुलर एक्टिविटीज बोलते हैं, वो बहुत ज़रूरी हैं, आपके प्रगति में वो सहायक होती हैं। ठीक है, तो अगला प्रश्न हमारा शालू जी मुंबई से है। मुंबई से एक अभिभावक पूछते हैं, वो अपना नाम नहीं बताना चाहते। अब वो बताते हैं कि उनकी बेटी फेल होने से डरती है। वो जानना चाहते हैं कि शालू जी आ, आप उन्हें ये बताएं कि छात्र सफलता और असफलता इन दोनों से कैसे निपटे।
सफलता और असफलता ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं जो सबके जीवन में आती ही हैं। असफलता तो सिर्फ हमें ये बताती है कि किए गए प्रयास में कुछ कमी रह गई है, अतः असफलता से डरने की नहीं बल्कि लड़ने की जरूरत है तथा सफलता और असफलता दोनों ही परिस्थितियों में सहज व सामान्य बने रहें।
बिल्कुल सही। तो आप बच्चों सफलता है या असफलता कोई फर्क नहीं पड़ता, हमेशा सहज और सामान्य बने रहें। कभी भी बरसाती नालों की तरह ना रहे कि जैसे ही पानी बरसा और वो बहने लगा और पानी सूखा, ये गर्मी आई तो वो सूख गया। तो डेफिनेटली ऐसा हमें नहीं होना है और एक सतत सुगम और निर्बल ढंग से बहते रहना है, यानी प्रयास जारी रखना है। ओके, तो शालू जी हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है सोनभद्र से। एक छात्रा है, बारहवीं की छात्रा अर्पिता, उन्होंने अपना प्रश्न पूछा है आपसे कि शालू जी परीक्षा में तनाव को दूर करने के लिए हम क्या करें?
वैसे परीक्षाएं तो जीवन का अंग हैं, जो त्योहार की तरह हमेशा ही आती रहेंगी तथा कोई भी परीक्षा अंतिम नहीं होती। अतः उसे निडरता व स्वस्थ मन से लें, खुश रहें, पौष्टिक भोजन के साथ साथ पूरी नींद लें और मन को शांत रखकर मन लगाकर पढ़ें। बस।
बिल्कुल बिल्कुल बच्चों, ये हम अक्सर हम ये गलतियां कर जाते हैं कि जब हमारा exam आता है तो हम रात रात भर जग के पढ़ाई करते हैं और सोते नहीं हैं, इवन खाना खाने का टाइम नहीं होता हमारे पास, और ये दोनों ही बहुत हानिकारक है। तो आप लोग जैसा कि शालू जी ने बोला कि आप समय से खाना खाइए, पौष्टिक आहार लीजिए, कम खाइए दैट्स ओके, बट पौष्टिक आहार लीजिए और अच्छी सी नींद लीजिए, कम से कम आठ घंटे सात घंटे जरूर सोइए। जब आपका प्रॉपर नींद हो जाएगा तो आप माइंड फ्रेश हो रहेगा और आप अच्छे से exam दे पाएंगे, जो भी याद रहेगा वो रिटेन रहेगा और आप exam में लिख पाएंगे। बिल्कुल। तो शालू जी, हम इतना ही प्रश्न रखते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि बच्चों को ये प्रश्न के आंसर अच्छे लगे होंगे आपने जो दिए। तो आप चलते चलते हमारे बच्चों को जो परीक्षा में अभी सम्मिलित होने जा रहे हैं उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
जी, मैं कहना चाहूंगी कि दोस्तों, कोई भी परीक्षा अंतिम परीक्षा नहीं होती और न ही कोई परीक्षा जीवन से बढ़कर होती है। अतः सफलता तथा असफलता को भूलकर निष्ठा से अपना सर्वश्रेष्ठ दें। आपके माता-पिता, शिक्षक तथा सभी शुभचिंतक ये ही चाहते हैं। बस just give your best, forget the rest. Happy exam.
बिल्कुल बिल्कुल बच्चों, बिल्कुल जैसा बच्चों बच्चों शालू जी ने कहा कि just give your best and forget the rest. आपको अपना सर्वोत्तम देना है, आप अपना बेस्ट दीजिए, बाकी रिजल्ट क्या आता है उसकी चिंता मत करिए। और डेफिनेटली जब आप अपना बेस्ट देंगे तो आपका रिजल्ट भी बेस्ट ही होगा और आप फ्यूचर में कभी भी रिग्रेट नहीं करेंगे कि काश मैंने इतनी मेहनत की होती तो शायद कुछ और होता। डेफिनेटली अपना बेस्ट देना ही सबसे अच्छा और सही तरीका है। तो इसी नोट के साथ सभी को मेरी तरफ से और शालू जी की तरफ से परीक्षा की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी का धन्यवाद।